नमस्कार दोस्तों, इस्लाम की स्थापना के काल में धर्म को राज्य से ऊपर रखा गया था। पैगंबर ने राज्य की स्थापना इस्लाम धर्म को संगठित करने के लिए ही की थी। लेकिन जैसे जैसे अन्य क्षेत्रों में इस्लाम का प्रसार हुआ और उसने राज्य के स्थान पर एक बड़े साम्राज्य का रूप लिया तो फिर नई परिस्थितियों के अनुकूल धर्म और राज्य के संबंध बदलने लगे। लेकिन फिर भी अपनी वैधता बनाए रखने के लिए इस्लामी राज्य ने अपने उस प्रसिद्ध नारे को कभी नहीं छोड़ा था कि शासन का उद्देश्य था दार उल हर्ब को दार उल इस्लाम बनाना, यानी मूर्ति पूजकों के देश को वैसा क्षेत्र बनाना जहाँ इस्लाम के कानून लागू होते हैं। तो इस्लामी राज्य व्यवस्था में धर्म को इतना महत्व दिया गया है तो इसलिए एक प्रश्न उपस्थित होता है कि क्या इस्लाम के अंतर्गत राज्य एक धर्मतंत्र था? धर्मतंत्र अंग्रेजी शब्द थियोक्रेसी का हिंदी रूपांतरण है और इस शब्द की उत्पत्ति ग्रीक शब्द थियोस यानी देवता और क्रेसी यानी शासन से हुई है, जिसका अर्थ होता है ईश्वर का शासन। चूँकि ईश्वर स्वयं शासन के लिए आ नहीं सकते, इसलिए धर्मतंत्र का मतलब होता है देवता की ओर से शासन करने वाला एक वंशानुगत पुरोहित वर्ग हो और शासन के लिए ईश्वरीय कानून उपस्थित हों। तो अगर हम धर्मतंत्र की इन शर्तों को हिंदुस्तान में देखते हैं तो दिल्ली सल्तनत के अधीन राज्य इनमें से किसी भी शर्त को पूरा नहीं करता, क्योंकि दिल्ली सल्तनत के अधीन पुरोहित वर्ग के रूप में एक उलेमा वर्ग तो अवश्य मौजूद था, परंतु वह वंशानुगत नहीं था, बल्कि उसकी हैसियत सुल्तानों की इच्छा के अनुकूल बदलती रहती थी। फिर अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद बिन तुगलक जैसे सुल्तानों तो सुल्तानों ने तो उलेमाओं को राजनीति से दूर ही रखा था। और जहाँ तक ईश्वरीय कानून का सवाल है तो सल्तनत काल में ईश्वरीय कानून मुस्लिम शरीयत के नाम से जाने जाते हैं और मुस्लिम शरीयत को धार्मिक कानून का दर्जा दिया गया था। और इस मुस्लिम शरीयत का एक भाग इबादत यानी प्रार्थना कहलाता था, दूसरा भाग सिविल कानून और तीसरा भाग फौजदारी कानून। लेकिन अगर हम यहाँ गौर करें तो चाहे वो सिविल कानून हो अथवा फौजदारी कानून, इन कानूनों में इस्लाम के मूल भाव का उल्लंघन मिलता है। जैसे अगर हम सिविल कानून में देखें तो कुरान में पुरुष और महिला के बीच भेदभाव नहीं किया गया है, इसलिए शरीयत में महिलाओं को उत्तराधिकार से वंचित किया जाना इस्लाम की मूल भावना के विपरीत जाता है। और उसी तरह फौजदारी कानून में नाच घर एवं जुआ घर के लिए भी कानून निर्मित दिखते हैं, जबकि इस्लाम में इन्हें पूरी तरह वर्जित किया गया है। इस तरह इन बातों से यह तो सिद्ध हो जाता है कि दिल्ली सल्तनत एक धर्मतंत्र नहीं था, तो फिर वास्तव में राज्य का स्वरूप क्या था? तो यहाँ हम देखते हैं कि सल्तनत शब्द सुल्तान से निकला है और सुल्तान शब्द की उत्पत्ति सुल्त शब्द से हुई है। सुल्त शब्द का अर्थ है शक्ति एवं सत्ता। फिर जैसा कि हम जानते हैं, सुल्तान का उद्भव एक अतिरिक्त इस्लामी विकास था जो अब्बासी खलीफा के पतन के बाद आया था।
वास्तव में सुल्तान के पद का आधार शक्ति थी, खलीफा की स्वीकृति भी महज औपचारिक थी। इसलिए हम ऐसा कह सकते हैं कि सल्तनत के अधीन राज्य एक प्रकार का सैन्य निरंकुशवाद था, जिसका उद्देश्य था दूरवर्ती क्षेत्रों से संसाधनों का दोहन कर राज्य व्यवस्था का संचालन करना और राज्य अपनी वैधता बनाए रखने के लिए धर्म एवं खिलाफत के साथ औपचारिक संबंध बनाए हुए था। धन्यवाद। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी।